हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का exampathfinder में। आज इस वीडियो में हम Delhi police housing corporation limited के द्वारा जो Junior Engineer के साथ साथ अन्य पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं, इसके बारे में बात करेंगे। सो, आप जैसे कि देख पा रहे हैं, ये recruitment जो होगी वो direct recruitment के बेसिस पे करी जाएंगी। पोस्ट के नाम junior engineer civil, junior engineer electrical, junior engineer Q S and C and इसके साथ साथ अकाउंट्स ऑफिसर और कंप्यूटर ऑपरेटर की posts हैं। एप्लीकेशन प्रोसेस फ्रेंड्स बारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो गया है एंड इसको अप्लाई करने के लिए जो लास्ट डेट दी गई है वह चौदह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस की है। एप्लीकेशन प्रोसेस फ्रेंड्स आप आ, हमारे platform alert dot exampathfinder पर विजिट करके और जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसको स्टडी करके और फिलअप कर सकते हैं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ हिंदी एडवर्टाइजमेंट का अटैचमेंट भी हमें आपको हमारे प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल करा दिया गया है। सो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप इस तरीके से हमारे प्लेटफॉर्म पर डाउनलोड कर सकते हैं। आइए देख लेते हैं क्या डिटेल्स दी गई हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, Junior Engineer जो civil की फील्ड के लिए एक वैकेंसी निकली है। इसके लिए जो रेम्यूनरेशन रखी गई है वो thirty five thousand per month की है। इसके लिए eligibility criteria B E B Tech या बी ई civil में, इसके साथ या तो आप कैंडिडेट के पास अगर डिप्लोमा है इंजीनियरिंग में civil की फील्ड में और मिनिमम तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए कंस्ट्रक्शन की फील्ड में, तो कैंडिडेट एलिजिबल हो जाता है इस पोस्ट के लिए। जो अन्य पोस्ट हैं जैसे कि junior engineer electrical, junior engineer Q S and C and accounts officer and computer operator, इनके लिए भी different different eligibility criterias define कर दी गई हैं। तो आप अगर इनमें से किसी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो in terms and conditions of deputation के अपॉइंटमेंट्स को आप अच्छे से पढ़ सकते हैं और एप्लीकेशन प्रोसेस को फिलअप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जो एप्लीकेशन के लिए फॉर्म आपको फिल करना होगा वह कुछ इस प्रकार दिखेगा। इसमें आपको सारी डिटेल्स फिल करनी होंगी और इसे फिल करके आपको इस दिए गए पते पे पोस्ट के फॉर्म में इस अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करना होगा सारे रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स को अटैच करने के बाद। तो फ्रेंड्स, आप एक चीज़ और नोट करें कि आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को ईमेल के माध्यम से भी भेज सकते हैं और जो ईमेल आईडी रहेगी वो D P H C T D at the rate Yahoo dot com की है। फ्रेंड्स, अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और आप अगर अभी कोई डाउट्स फेस करते हैं या आपके कोई क्वेश्चंस होते हैं तो आप हमारे community forum यानी community dot exampathfinder dot com का भी यूज़ कर सकते हैं। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप हमारे community forum के राइट रिप्लाई सेक्शन में अपने डाउट्स या discussions कम्युनिटी के साथ शेयर कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारी वीडियोस को लाइक एंड शेयर करें एंड रेगुलर बेसिस पे हमारी वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।